हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मेरा नाम है राकेश और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको Chicken Momos बनाना सिखाऊंगा। Chicken Momos की मैंने बहुत सारी रेसिपी डाली है अपने चैनल पर, बट जो आज मैं आपको Momos बनाना सिखाऊंगा ना, वो हम मैदे के नहीं बनाएंगे, गेहूं के आटे के Momos बना के तैयार करेंगे। अगर आप सीखना चाहते हैं ना आटे वाले Chicken Momos Steam आप अपने घर पर कैसे बना सकते हो और Momos की चटनी कैसे बना सकते हो, तो video को आपने बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना है। उसके बाद आप इस तरीके के Chicken Momos Steam बना पाएंगे और उसके साथ में ही Momos की Fresh चटनी भी आप अपने घर पर बना पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से रेसिपी को शुरू करते हैं। आटे वाले Chicken Momos बनाने के लिए सबसे पहले हमें आटा चाहिए हुआ। आटा लिया यहाँ पे मैंने, वेट इसका लगभग साढ़े सात सौ ग्राम है। आटे को यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से छान लिया। उसके बाद इसकी डो लगा के तैयार करेंगे। डो मीन्स होता है आटे को गूंद लेना। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे क्योंकि जब हम Momos खाएं तो बाहर से फीके नहीं लगने चाहिए। आटे में जितना हमने सॉल्ट ऐड किया ना, उतनी ही हम शुगर भी ऐड करेंगे। उसके बाद शुगर और नमक को हमने आटे के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। देख सकते हैं आप, आपने भी इस तरीके से मिक्स कर लेना है। Momos को बाहर से खस्ता करने के लिए थोड़ा सा हम इसमें घी भी ऐड करेंगे। डो बनाने के लिए थोड़ा सा आप इसमें दूध भी डाल दीजिए। उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके आप पानी डालते जाइए। थोड़ा थोड़ा करके आपने पानी डालना है ताकि आपको आइडिया हो जाए कितने पानी की ज़रूरत है। थोड़ा सा पानी डाल के आपने आटे को इकट्ठा कर देना है। थोड़ा सा पानी कम लग रहा है ना, थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं। तो आपने भी इस तरीके से ना थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालना है। एक ही बारी में पानी डालेंगे ना आपका डो गीला बनेगा, इसलिए आपने थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है ताकि आपको पता लग जाए कितने पानी की ज़रूरत है। और एक बात, जब हम Momos के लिए डो बना के तैयार करें ना, थोड़ी टाइट सी डो लगा के तैयार करनी है, ढीला नहीं होना चाहिए डो हमारा। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे मैंने Chicken Momos बनाने के लिए आटे की डो बना के तैयार कर दी। आपने भी इसी तरीके से टाइट सी डो बना के तैयार करनी है। उसके बाद इस डो को हमने रेस्ट देना है, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट का रेस्ट देंगे इस डो को। ऊपर से आपने इस डो को किसी कपड़े के साथ कवर करके रखना है, डो हमारा सूखना नहीं चाहिए। आटे की डो को यहाँ पे मैंने कवर करके रख दिया। तब तक बाकी तैयारी करते हैं, Momos का मसाला बना के तैयार करते हैं। अब Chicken Momos बनाने के लिए सबसे पहले हमें bonless chicken चाहिए होता है। चिकन लिया यहाँ पे मैंने, चिकन का वेट लगभग तीन सौ ग्राम है। चिकन को यहाँ पे मैंने चॉप कर लिया चॉपर के साथ। आप इसको मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं। इस तरह का कीमा बना के तैयार करना है आपने। उसके बाद चिकन कीमा में हमने प्याज ऐड करना है। तो प्याज को जितना आप बारीक कर पाएँ उतना आपने प्याज को बारीक काटना है। प्याज ऐड कर रहा हूँ यहाँ पे मैं। तो तीन सौ ग्राम चिकन में कम से कम आपने दो बड़े बड़े प्याज चॉप करके डाल देने हैं। उसी के साथ मैं काफ़ी सारा यहाँ पे मैं बारीक चॉप करके लहसुन ऐड कर रहा हूँ। उसी के साथ मैं यहाँ पे मैं hari mirchi चॉप करके ऐड कर रहा हूँ। अगर आप बच्चों के लिए Momos बना रहे हैं तो hari mirchi को आप स्किप कर सकते हैं। उसी के साथ में स्वाद अनुसार नमक भी ऐड करेंगे। उसी के साथ में थोड़ा सा चिकन मसाला पाउडर ऐड करेंगे। अगर चिकन मसाला नहीं है ना आपके पास, आप इसको स्किप कर सकते हैं। चिकन मसाले के बिना भी आपके Chicken Momos अच्छे बनेंगे, पर कुटे हुए काले मिर्च आपने ज़रूर डालने हैं, जैसे मैं डाल रहा हूँ एक छोटे चम्मच भर के। कुटे हुए काले मिर्च डालने से ना काफ़ी अच्छा फ्लेवर Momos में आता है। थोड़ा सा आपने बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर देना है। बस इतना कुछ ही डालेंगे। उसके बाद इस मिक्सचर को हमने अच्छी तरह से हाथ से मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं आप Chicken Momos बनाने के लिए Chicken Momos का मसाला बनके तैयार हो चुका है। आप भी इस तरीके से Momos का मसाला बना के देखिए, काफ़ी अच्छे Momos बनेंगे। तो देख सकते हैं आप Momos का मसाला बनके तैयार हो चुका है। आटे की डो लगा के रखी थी ना, अच्छी तरह से सेट हो गई है। कम से कम पंद्रह मिनट इसको मैंने रेस्ट दिया। उसके बाद Momos बेलना स्टार्ट करते हैं। पत्ते बनाना सिखाता हूँ मैं आपको। तो थोड़ा सा सबसे पहले आटा ले लेते हैं।
टेबल पे सबसे पहले आपने सूखे आटे की डस्टिंग करनी है। सूखे आटे की डस्टिंग करने के बाद आपने गूंदा हुआ आटा लेना है। आटे का ना आपने रोल जैसे बना के तैयार करना है सबसे पहले, जैसे मैं बना रहा हूँ ना इस तरह से आप रोल बना दीजिए। तो देख सकते हो यहाँ पे रोल जैसा बना दिया। उसके बाद छोटे छोटे पेड़े बनाने हैं हमने, इस तरह से कटिंग कर लेनी छोटे छोटे पेड़े Momos बनाने के लिए। पेड़ों के ऊपर आपने थोड़ी थोड़ी आटे की डस्टिंग कर देनी है। डस्टिंग करने से ना पेड़े आपस में चिपकेंगे नहीं, ना ही टेबल को चिपकेंगे। हाथ से पेड़े को इस तरह से दबाना है सबसे पहले। हाथ से दबाने के बाद पेड़े को हमने बेलना है। किस तरह से बेलना है, एक साइड बेलना है इस तरह से, उसके बाद इसको पलटी करना है, दूसरी साइड भी इसी तरह से बेलना है इसको। तो इस तरह का पत्ता आपने बना के तैयार करना है आटे वाले Chicken Momos बनाने के लिए। देख सकते हो अब यहाँ पे मैं जितने Momos बना के तैयार कर रहा हूँ सारे के सारे पत्ते मैंने यहाँ पे बना दिए हैं। उसके बाद Momos को स्टफ़ करेंगे। तो अब मैं आपको Momos स्टफ़ करना सिखाऊंगा। पत्ता लेना है आपने इस तरह से, उसके बाद इसमें मिक्सचर ऐड करेंगे जो हमने Momos का बना के रखा है चिकन वाला। उसके बाद पत्ते को हमने आगे से इस तरह से बंद कर लेना है, इस तरह से दबा के इसको बंद करेंगे। उसके बाद एक साइड से हमने इसको इस तरह से दबा लेना है, इस तरह से इसको बंद करना है। दूसरी साइड भी इसको इस तरह से दबाना है, इधर से भी बंद कर लेना है। फिर हमने इसको इधर जोड़ देना है। उसके बाद एक साइड से फिर से इसको हमने दबाना है, दूसरी साइड भी इसी तरह से दबाएंगे, फिर से हमने इसको इस तरह से जोड़ लेना है। उसके बाद फिर से हम इसको एक साइड से दबाएंगे, फिर दूसरी साइड से भी इसी तरह से दबाना है। दबाने के बाद इसको हमने फिर से जोड़ लेना है इस तरह से। उसके बाद फिर से एक साइड से इसको दबाना है, इस तरह से हमने दूसरी साइड भी दबाना है, फिर इस तरह से हमने इसको जोड़ लेना है। तो इस तरह से आपने भी Momos बना के तैयार करना है चिकन वाला। एक Momos मैं आपको और बना के दिखा देता हूँ। पत्ता लेना है आपने इस तरह से, मिक्सचर आपने इस तरह से डाल देना है चिकन का कीमा। इधर से आपने इसको बंद करना है। इधर से बंद करने के बाद आपने इसको इधर से पकड़ना है, इधर से बंद करना है, फिर दूसरी साइड से पकड़ के ना इधर से बंद कर देना है, फिर आपने इसको इधर जोड़ लेना है। इसी तरह से हमने इसको इधर से भी दबाना है, दूसरी साइड भी दबा के ना इसको इस तरह से जोड़ लेंगे। इधर से दबा के, इधर से दबा के फिर से इधर जोड़ देना है इसको, इधर से दबाना है, इधर से दबाना है, आपने इसको दबा लिया। उसके बाद इसको इधर जोड़ लेना है, उसके बाद इसको इधर से बंद कर लेना है। अगर आप इस तरह से Momos नहीं बना पाएंगे ना, आप इनको गोल बना के भी तैयार कर सकते हैं। पत्ता लेना है आपने, ऊपर मिक्सचर रखना है मसाला Momos का। उसके बाद आपने इसको इधर से पकड़ना है, इधर बंद कर लेना है इसको। बंद करने के बाद आपने इसको अंगूठे से पकड़ लेना है, इधर से उंगली से इसको इस तरह से जोड़ते जाना है आगे आगे, अंगूठा नहीं छोड़ना है आपने लास्ट तक। इस तरह से आपने छोटा छोटा करके इसको ना फोल्ड करते जाना है और इस तरह से आपने लास्ट में इसको इधर जोड़ लेना है। इस तरह से आपने अंगूठा नहीं छोड़ना है। इस तरह से आप आसानी से Momos बना पाएंगे। एक गोल वाला Momos मैं आपको और बना के दिखाता हूँ। इस तरह से पत्ता ले लीजिए जो बेल के रखे होंगे, मिक्सचर रखना है इस तरह से Momos का जो मसाला बना के रखा है इसको इधर से दबाना है, इधर से इसको दबा लीजिए, अंगूठे से इसको इधर से पकड़ लीजिए आप। उसके बाद उंगली से ना आपने इसको इस तरह से करते जाना है और अंगूठा नहीं छोड़ना है लास्ट तक। इस तरह से इसको फोल्ड करते जाना है उंगली से थोड़ा थोड़ा करके, आराम से आप इसको फोल्ड कर पाएंगे। अंगूठे से आपने इसको पकड़ के ही रखना है। इस तरह से आपने इसको लास्ट में इधर जोड़ लेना है। इस तरह से बिल्कुल आसान है Momos बनाना। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे मैंने सारे के सारे Momos बना के तैयार कर दिए। उसके बाद हमने इनको steam करना है।
Momos को steam करने के लिए यहाँ पे मैंने स्टीमर रखा है। थोड़ा थोड़ा इसको घी लगाएंगे ताकि Momos स्टीमर को चिपकने नहीं चाहिए। आपने भी इस तरीके से घी या ऑयल थोड़ा थोड़ा लगा देना है। उसके बाद स्टीमर में हमने Momos को steam करने के लिए डाल देना है। एक ही बार में हमने Momos को steam कर लेना है। अब इनको steam कितनी देर करना है, फुल steam करने के लिए इनको पंद्रह मिनट लगेंगे। पंद्रह मिनट में ये अच्छी तरह से steam हो जाएंगे। उसके बाद स्टीमर को हमने ऊपर से बंद कर देना है और Momos को हमने steam होने देना है कम से कम पंद्रह मिनट तक। तो देख सकते हो अब यहाँ पे मैं Momos को steam कर रहा था, पूरे पंद्रह मिनट हो गए हैं। पंद्रह मिनट में Momos अच्छी तरह से steam हो जाते हैं। उसके बाद Momos को यहाँ पे मैं एक प्लेट में निकाल के रख रहा हूँ। उसके बाद इसकी चटनी बना के तैयार करेंगे Momos वाली। उसी के साथ मैं Momos की चटनी बनाना भी सिखाऊंगा मैं आपको शॉर्टकट तरीके से। ऑयल ऐड करेंगे, सरसों के ऑयल का यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ, आप कोई भी तेल का यूज़ कर सकते हैं इस चटनी को बनाने के लिए। सरसों के तेल को हमने धुआं निकलने तक अच्छी तरह से गर्म करना होता है। उसके बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो लगभग एक छोटा सा प्याज यहाँ पे मैंने चॉप करके डाल दिया है। प्याज को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। उसी के साथ में अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड करेंगे। तो डेढ़ बड़ा चम्मच भर के आपने अदरक लहसुन की पेस्ट डाल देनी है। अदरक लहसुन की पेस्ट को थोड़ी देर के लिए आपने पका लेना है। उसके बाद आपने मिर्ची डाल देनी है। इसमें चिली फ्लेक्स का यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ, कुटी हुई मिर्ची का यूज़ कर सकते हैं आप। मिर्ची को भी आपने थोड़ी देर के लिए अदरक लहसुन की पेस्ट के साथ पका लेना है। उसके बाद आपने इसमें पानी ऐड कर देना है। तो पानी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। उसके बाद थोड़ी सी डार्क soya sauce ऐड करेंगे। उसी के साथ में यहाँ पे मैं थोड़ा सा फूड कलर का यूज़ कर रहा हूँ, रेड कलर ऐड करेंगे थोड़ा सा। उसी के साथ में एक चम्मच भर के tomato sauce का भी ऐड करेंगे। tomato sauce डालने से ना तीखी मीठी चटनी बन के तैयार होगी। उसके बाद tomato sauce को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक भी ऐड करेंगे। उसी के साथ में थोड़े से कुटे हुए काले मिर्च जरूर ऐड करने हैं, इनसे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है चटनी में। तो देख सकते हैं आप Fresh Momos की चटनी बन के तैयार हो चुकी है। इस तरह से आप चटनी बनाएंगे ना, सिर्फ दो से तीन मिनट में आप इस तरह की Momos की चटनी बना पाएंगे। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे मैंने Momos की चटनी भी बना के तैयार कर दी, Momos भी बना के तैयार कर दिए। video अच्छा लगा होगा चैनल को सब्सक्राइब करें, like share comment. Okay friends, thank you.